गाइस देखो मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको ना कुछ आइटनरीज दिख रही होंगी, जैसे कि Vietnam itinerary, Goa itinerary, Jaipur itinerary. ये सब पता है गाइस क्या है? ये मैं एक ट्रैवल प्लान कर रहा था और जब मैं ट्रैवल प्लान कर रहा था ना तो मैं आइटनरीज चेक करता हूं और आइटनरीज पहले मैं गूगल में चेक करता था, अब मैं ChatGPT में चेक करता हूं, क्योंकि जब से ये ChatGPT की मुझे लत लगी है ना, मैं गूगल पे जा ही नहीं रहा हूं। लास्ट मैंने गूगल कब खोला था मुझे याद भी नहीं है। मुझे पता है कि आप लोग ये सब यकीन नहीं करोगे, लेकिन यकीन कर लो क्योंकि टेक्नोलॉजी के साथ ये बंदा चेंज होता रहता है, अपने आप को अपडेट करता रहता है। अब जल्दी से आते हैं उस रिसर्च पे जो कि आज मैं आप लोगों के लिए एज अ खजाना लाया हूं। देखो ये सेमरश का कीवर्ड मैजिक टूल है। मैंने जैसे ही ये ओपन किया तो मेरा दिमाग इस तरीके से ठनक गया कि मैं आपके लिए ये वीडियो इमीडिएट बनाने का डिसीजन मैंने ले लिया है। देखो मैं पर्सनली अपने लिए प्लान कर रहा था कि चलो एक डेस्टिनेशन होके आते हैं, मतलब फैमिली के साथ एक वेकेशन बना के आते हैं, थोड़ा अब्रॉड चले जाते हैं। और इस टाइम पे वियतनाम का काफी ज्यादा नाम चल रहा है कि वो एक ट्रैवल डेस्टिनेशन बनता जा रहा है और एक क्लीन सिटी है, तो मैं फैमिली लेके जा सकता हूं। I hope you understand. तो इसीलिए मैं वियतनाम का आइटनरी सर्च कर रहा था। जब मैंने ChatGPT को बोला कि भाई मेरे लिए एक वियतनाम का आइटनरी बना के दे, ये मेरा पूरा प्रॉम्प्ट है, ठीक है। तो आप यहां पर देखोगे कि इसने मुझे वियतनाम का पूरा डेफिनेट एक आइटनरी बना के दे दिया है एज पर माय रिक्वायरमेंट जो मुझे चाहिए था। तो ये रहा आपके आंखों के सामने वो रिजल्ट जो कि जबरदस्त तरीके से ChatGPT ने मुझे हेल्प किया है मेरी आइटनरी बनाने की। अब अगर मैं बोलूं कि ये आइटनरी दुनिया भी सर्च करती है और उनके भी काम का आएगा, तो वो ChatGPT नहीं जाएंगे। खासकर ट्रैवलर जो है, जो ट्रैवल करना चाहते हैं, उनके पास अभी भी ChatGPT का उतना नॉलेज या उतना अवेयरनेस नहीं है जितना कि हम डिजिटल मार्केटर्स के पास है। मैं ChatGPT में गया हूं, लेकिन वो कहां जाएंगे? गूगल पे। और गूगल पे जब वो जाते हैं तो वो गूगल सर्च करते हैं और उस सर्च का पूरा डेटा मेरे पास अवेलेबल है। गाइस आप देख रहे हो कि मैंने सिर्फ यहां पर आइटनरी करके सर्च किया है, इंडिया का डेटाबेस है, और मैंने कीवर्ड डिफिकल्टी को मैक्सिमम 25 लिया है कि भाई कि 25 से ऊपर की डिफिकल्टी ना हो, क्योंकि मेरी जो ऑडियंस है वो अगर ब्लॉग स्टार्ट करे, वो अगर वेबसाइट स्टार्ट करे तो उनको ऐसे कीवर्ड्स दिखाए जाए जो कि बहुत आसानी से रैंक हो जाते हैं। और जब मैंने ये किया तो गाइस 589 ऐसे कीवर्ड्स आए हैं जो कि लोग आइटनरी सर्च करते हैं। इन कीवर्ड्स पे टोटल वॉल्यूम कितना है? एक लाख तेईस हजार, मतलब सवा लाख का आपका वॉल्यूम है सर्च का विद 18% का एवरेज केडी। कुछ भी नहीं है दोस्त। अब अगर मैं आपको दिखाऊं तो भाई सबसे ज्यादा जो इस टाइम पे सर्च हो रहा है इस केडी के अंदर वो है वियतनाम आइटनरी सेवन डेज, सेवन डेज की आइटनरी। और मैंने इससे कितने दिन की आइटनरी बनवाई है आप देखो, सेवन डे की आइटनरी। अब ये जो कंटेंट है, ये पूरा कंटेंट अगर मैं इसको अच्छी तरीके से आपको दिखाऊं, लेट्स कॉपी इट एंड मैं आपको पीछे इसके पीछे प्लेजरिज्म चेक का मैं रिपोर्ट लगा देता हूं और ये प्लेजरिज्म चेक करता रहेगा, क्योंकि मैंने इस तरीके से इसको लिखवाया है कि अगर मैं इसका ब्लॉग में भी इसको पेस्ट कर दूं ना तो ये प्लेजरिज्म कहीं से काउंट नहीं होगा। And my job is done. लोग गूगल पर जाते हैं और वियतनाम आइटनरी सेवन डेज सर्च करते हैं, तो अगर सेवन डेज आइटनरी सर्च कर रहे हैं तो इससे बेस्ट आइटनरी मुझे तो लग रही कि और कुछ होगी, क्योंकि मैंने बहुत डिटेल प्रॉम्प्ट के साथ निकलवाया है, तो ये सबको पसंद आएगा। तो यानी उन्नीस सौ वॉल्यूम हर महीने का गूगल से मिलेगा जो कि मेरे इस ब्लॉग को रैंक करा सकता है और ये इतना ईजी है कि मैं रैंक कर जाऊंगा। तो इस तरीके से मैं गोवा का भी निकाल सकता हूं, 4 डेज का, 5 डेज का, जयपुर का, फिर वियतनाम 10 डेज का, कुर्ग का, वगैरह वगैरह। अभी जल्दी से काम करते हैं, इस लिस्ट को मैं डाउनलोड कर लेता हूं। जैसे मैं इस लिस्ट को डाउनलोड कर लूंगा लाइक सीएसवी में, गाइज अब मैं इसको फटाफट से टेलीग्राम में जाके डाल रहा हूं। तो गाइज अगर आपको ये कीवर्ड लिस्ट चाहिए तो आप इसको यहां पर जाके डाउनलोड कर सकते हो, आइटिनरी इजी कीवर्ड। देखो अब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, बना कितने बजे रहा हूं, सुबह के 8:32 पे, 17 तारीख का आज डेट है। लेकिन ये कीवर्ड जो है मेरे टेलीग्राम जो मेंबर्स हैं उनको जल्दी मिल गया, मतलब उनको अर्ली मिल गया वीडियो को पब्लिश करने से पहले। तो, तो ये भी एक एडवांटेज है मेरे टेलीग्राम ग्रुप के मेंबर बनने का कि आप ये फ्री में है कि आपको क्विक एक्सेस मिल जाता है और अर्ली एक्सेस तो डेफिनेटली मिल जाता है। आप देख रहे हो कि अब इन लोगों को देखो 18 लोग, 24 लोग, इन लोगों को मिलने भी स्टार्ट हो गए, इन्होंने ओपन भी कर लिया, लाइक वाइक जो भी है वो आने शुरू हो जाएंगे। टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लेना क्योंकि उसका फायदा अलग ही होता है, मैं और भी बहुत सारी चीजें वहां पर देता रहता हूं। वरना अगर आपको ये लिस्ट खुद की अपनी चाहिए, अपनी, अभी इसका फायदा बताऊंगा कि अगर अपना हुआ तो कैसा फायदा होगा। देखो ये टूल तो बहुत महंगा है, लेकिन इसका 14 डेज का फ्री ट्रायल मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप जाके उसको क्लिक करो और इसको आप 14 डेज के लिए वहां से ले लो। हाँ, एक वीजा या मास्टर कार्ड की जरूरत होगी, लेकिन चार्ज नहीं कटेगा, आपको सिर्फ वो डालना है कार्ड, जीरो रुपीज कट के आपको सेमरश का फ्री ट्रायल 14 डेज के लिए मिल जाता है। सबसे बड़ा फायदा। आप देखो यहां पर गाइज इस पूरे कंटेंट में मात्र 18% का प्लेजरिज्म है। वो भी तब है जब मैं आपको पहले बता दूं कि अब मैंने इसको अपने लिए बनवाया था, मतलब मैंने इसको एक ब्लॉग फॉर्मेट के लिए नहीं बनाया था। अगर मैं इस पे और प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग करता और इसे पब्लिश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से या इंटेंशन से बनाता तो मैं एक प्रॉम्प्ट ऐसा भी डालता या नंबर ऑफ प्रॉम्प्ट ऐसा डालता कि जिससे ये बिल्कुल unique हो जाता। लेकिन अभी तो मैंने सिर्फ इसको बोला है कि मुझे ऐसा ऐसा निकाल के दे और थोड़ा सा इसमें भी प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग की है, वरना ये और भी ज्यादा प्लेजराइज्ड होता, जिससे ये 50-60% भी पहुंच जाता। ChatGPT का है तो प्लेजरिज्म हो जाता है। लेकिन अगर मैं बोलूं 18% तो ये भी कुछ नहीं है, क्योंकि अगर मैं यहां पर दिखाऊं 68% मैच, 77% मैच, ये वो पर्टिकुलर लाइंस हैं जो कि कॉमन है। अगर इन वर्ड्स का भी इस्तेमाल हो रहा है ना, ये historical Ho Chi Minh mausoleum and the ancient temple of literature, ये तो कोई भी लिख सकता है कि यहां पर विजिट करो। इस पर्टिकुलर नाम का जो प्लेजरिज्म है, ये प्लेजरिज्म एक्चुअली में काउंट नहीं होता है। तो इस तरीके से आप इसको या तो खुद चेंज कर लो या आप मतलब ChatGPT के प्रॉम्प्ट से ही करवा सकते हो। अब मेरा कहने का मतलब ये था साफ कि अगर मैं इन सब पे ChatGPT की मदद से कंटेंट लिखवा दूं तो गाइज आप देख रहे हो कि इंडिया से लोग आइटनरी सर्च करते हैं, और अगर आपके पास ऐसा कोई वेबसाइट है जिसके अंदर प्री मेड आइटनरीज बनी हुई है, मतलब उनको कस्टमाइज आइटनरी बनाने का कोई टेंशन ही नहीं लेना, उनको जाना है और पढ़ना है। तो गाइज इस तरीके से आप आइटनरी जो है इतने इजी कीवर्ड्स पे इतने सर्च वॉल्यूम के साथ आप ट्रैफिक जनरेट कर सकते हो। Travel industry guys no doubt मतलब पैसों की बौछार करने वाला इंडस्ट्री है, लेकिन उसमें से भी बहुत कंपटीशन जो है वो ट्रैवल एजेंसी वगैरह जो है उसमें आ गया है। लेकिन अगर ट्रैवल इंडस्ट्री के अंदर मैं ये वाला पॉइंट देखूं तो अभी तक अनएक्सप्लोर्ड है कि आप आइटनरी बना बना के यार ब्लॉग में पब्लिश कर रहे हो। लोग आइटनरी को समझते थे कि वो कस्टमाइज्ड होता है कि मतलब अगर मैं जाऊंगा तो मैं ही बनवाऊंगा, लेकिन अगर ऐसी आइटनरी बनी बनी मिल जाए ना तो गाइस किसी को हर्ज नहीं है, आपके ब्लॉग में इतना ट्रैफिक आएगा ना कि आप बस नोट छापते रह जाओगे। गूगल एडसेंस बोलो या एफिलिएट मार्केटिंग बोलो, क्योंकि एफिलिएट मार्केटिंग में तो ट्रैवल इंडस्ट्री में इतना स्कोप है कि मैं आपको बताते बताते थक जाऊंगा, आप बस हवा में उड़ोगे यार इतना कमाऊंगा इतना कमाऊंगा। एग्जैक्टली ऐसा होता है। अब देखो ये तो रही बात कि मैंने 589 कीवर्ड्स निकाले हैं, लेकिन मैं आपको एक जबरदस्त चीज दिखाऊं, एक जबरदस्त चीज जहां से डॉलर्स छपेंगे। गाइस आप देखो जब मैं इसको यूनाइटेड स्टेट्स करूंगा तो अब कहानी क्या आएगी, 6500 कीवर्ड विद 25% से नीचे केडी और 3,25,760 ऐसे कीवर्ड्स हैं जो कि हर महीने का सर्च वॉल्यूम जनरेट करते हैं विद एवरेज 16% केडी गाइस, क्योंकि अमेरिकन्स बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं, खासकर अब्रॉड ट्रैवल। आप यहां पर देख पा रहे हो Norwegian gateway, Norwegian symphony, symphony of the seas itinerary, celebrity beyond, how to pronounce. अब ये प्रोनाउंस जो है ये तो मेरे काम का नहीं है, एल्योर ऑफ द सीज, ये सारे उनके आइटनरी प्लान्स बनते हैं और ChatGPT बिल्कुल सक्षम है इस टाइप की आइटनरी को आपको बना के देने के लिए। Switzerland itinerary 5 days, Voyager of the seas itinerary, Alaska itinerary 7 days, bachelorette party itinerary, ये सारे जो है ChatGPT आपको बना के दे देगा। Carnival freedom itinerary, Croatia itinerary, Oahu itinerary, ये सारे क्या है अमेरिकन इस तरीके से ढूंढते हैं। और अमेरिका का सीपीसी आपको पता है कि अगर मैं आपको बोलूं कि अगर आप वहां पर रैंक करना शुरू कर देते हो, जो कि आप इजीली कर जाओगे क्योंकि मैंने केडी बहुत ही कम लिया है, आपको सिर्फ एक वैल्यूएबल कंटेंट बनाना है जो कि मेरे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के साथ तो पॉसिबल है। ये तो क्या चलो मैंने अपने पर्सनल लेवल पे बनाया था अपने लिए, क्योंकि मुझे उस टाइम पे ध्यान नहीं था कि मैं इसका भी बिजनेस सोच सकता हूं, बिकॉज मैं एक खुराफाती एंटरप्रेन्योर हूं। मैंने आपको उसका वीडियो बना के भी दे दिया है। बस अब आपको क्या करना है, मैं एक अच्छा सा प्रॉम्प्ट बनाता हूं और उसको आपके लिए यहां से कॉपी करके मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे दे देता हूं, ताकि आप अगर चाहो कि हाँ आप इस टाइप का एक वेबसाइट बना के काम कर सकते हो। मेरी तरफ से आपके लिए गिफ्ट है इंडिपेंडेंस डे का कि आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। नाउ अब आपको सिंपल क्या करना है गाइस, देखो सबसे पहले आपको एक वेबसाइट चाहिए होगी जो कि ट्रैवल से रिलेटेड है। अब ये ध्यान रखना कि आप किसी भी टाइप के डोमेन नेम पे मत स्टार्ट कर देना कि आप यू नो आपका कोई एग्जिस्टिंग डोमेन नेम था आपने उस पर स्टार्ट कर दिया तो लोग वो ट्रस्ट नहीं फील करेंगे जो भी अमेरिकन वगैरह आएंगे, क्योंकि खासकर अगर मैं बात करूं तो आप टारगेट बाहर की कंट्री को ही करोगे, क्योंकि इंडिया में इतना आइटनरी को लेके अभी भी अवेयरनेस नहीं है। बट अगर आप मैं यूनाइटेड स्टेट्स की बात करूं और मैं यूनाइटेड किंगडम की बात करूं तो आप देखोगे ये जो टीयर 1 कंट्री है जहां पर छप्पड़ फाड़ के पैसा बनता है, यहां पर आपको अपने ऑडियंस का ट्रस्ट गेन करना पड़ेगा, बिकॉज वहां पर लोग जो है सारे लिटरेट हैं, सारे पढ़े लिखे हैं, उनको ये सारी चीजें पता होती है कि यार ये कौन सी साइट बेकार है, कौन सी साइट अच्छी है या वगैरह वगैरह। उनको प्रॉपर इससे मतलब होता है कि मैं इस आइटनरी को पढ़ के जाऊंगा तो वहां पर कोई दिक्कत तो नहीं होगी, क्योंकि इस आइटनरी में क्या लिखा है, इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, इन सब का ना वो एनालाइज जो है वो अपने आप में कर लेते हैं। तो इसलिए एक अच्छा सा डोमेन नेम होना बहुत जरूरी है। सो गाइज एक चीज और बता दूं मैं आपको बीच में इंटरप्ट करके कि आज वाली जो वेबसाइट होगी वो एक ट्रैवल आइटनरी वेबसाइट होगी जहां पर लोग जो है ट्रैवल करने के लिए आइटनरी गूगल पर जाकर सर्च करते हैं। लेकिन एक जो ट्रैवलर होता है ना, वो जब जाता है तभी आइटनरी सर्च करता है, ऐसा नहीं होता है। एक ट्रैवलर को इनिशिएट भी किया जा सकता है कि अगर उसे आइटनरी भेज दी जाए तो उसका मन वहां पर भी बन जाता है कि वो ट्रैवल कर ले उस आइटनरी को देख के, भले उसका उस टाइम पे प्लान नहीं है, लेकिन जहां की आपने उसको दिखा दिया तो उसके लिए आप एक प्लगइन का अपनी वेबसाइट में खासकर इस्तेमाल करना, विच इज नोटिक्स। नोटिक्स एक ऐसा प्लगइन है जो कि आपके ऑडियंस को पुश नोटिफिकेशन भेजता है उसके मोबाइल पे भी और उसके ब्राउजर पे भी, जिससे आपका ट्रैफिक तो बढ़ता ही बढ़ता है बल्कि आपके ऑडियंस आपसे एंगेज रहते हैं। नोटिक्स के बहुत सारे फायदे हैं गाइस। मैं तो पर्सनली अपने सारे वेबसाइट में इसका इस्तेमाल करता हूं और मैंने एक मैसिव ग्रोथ खुद भी देखा है जब से मैंने नोटिक्स का इस्तेमाल करना शुरू किया है। एक वेब पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जिसके अंदर आप ऐप में भी अपना नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हो, साइट में भी सेंड कर सकते हो, और ये आपको 30% बेटर डिलीवरी रेट देता है। दूसरे नोटिफिकेशन जितने भी सर्विसेज हैं उसमें अगर 30 लोगों को जाता है तो ये 33 से 35 लोगों तक जाएगा, 30% ज्यादा डिलीवरी रेट आपको ये प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा ऑडियंस को सेगमेंटाइज कर सकते हो कि कौन अब्रॉड के आइटनरी सर्च कर रहा है तो उसे खाली तभी नोटिफिकेशन भेजा जाए जब आप अब्रॉड का कोई आइटनरी पब्लिश कर रहे हो, या फिर कोई अगर लोकल आइटनरी ढूंढ रहा है तो आप उसे तभी सेंड करो जब वो लोकल आइटनरी सर्च कर रहा है, वगैरह वगैरह। इस तरीके से ऑडियंस सेगमेंटाइज कर सकते हो, पुश मोनेटाइजेशन तक कर सकते हो कि आप इससे अर्न कर सकते हो। इसके अलावा यूजर्स को टाइम जोन में मैसेज भेजना बहुत जरूरी है क्योंकि ये वाली साइट जो है ये इंटरनेशनल साइट बनने वाली है। तो अगर अमेरिका में कोई सो रहा है और इस टाइम पे आपने नोटिफिकेशन भेज दिया तो आपका वो बेकार हो गया, क्योंकि इंडियन ऑडियंस को तो अभी दिख जाएगा लेकिन वहां पर लोग सो रहे हैं, आपका नोटिफिकेशन बेकार। ये ऑडियंस के टाइम जोन के अकॉर्डिंग ही मैसेज भेजता है। फॉर एग्जाम्पल अभी सुबह के 8 बज रहे हैं और आपने भेजा है तो इंडियंस को 8 बजे मिलेगा, लेकिन जिस जिस कंट्री में उस टाइम पे 8 बज रहे होंगे उस टाइम पे ही वो नोटिफिकेशन भेजेगा। तो आपके लिए बार बार जाग के उनके टाइम जोन पे भेजने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और इस तरीके से आप रियल टाइम स्टैटिस्टिक्स के साथ बहुत और भी पुश नोटिफिकेशन का फायदा उठा के अपनी ट्रैवल आइटनरी वेबसाइट को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हो। अगर मैं बात करूं तो गाइज ये फ्री है बिल्कुल 30,000 सब्सक्राइबर्स तक। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने मेंशन कर दिया है, क्लिक करो और इसको फ्री में इस्तेमाल करना शुरू कर दो। और जब आपकी साइट बहुत बड़ी हो जाएगी, हजारों डॉलर्स में आपका एडसेंस एफिलिएट इनकम आना शुरू हो जाएगा, तब तो इसको पे कर देना, वरना तब तक आप इसको फ्री में 30,000 सब्सक्राइबर्स तक चला सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट से नोटिस का अकाउंट बना के वर्डप्रेस में इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लो। अब मैं आपको यहां पर कुछ ऐसे कंट्रीज के दिखा देता हूं। इन सारे कंट्रीज के अगर आपको कीवर्ड चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाना पड़ेगा एंड वहां पर आपको ये सारी चीजें मिल जाती है। अब देख रहे हो गाइस, अगर मैं हर कंट्री की बात करूं तो इतने इतने कीवर्ड्स मिल रहे हैं कि अगर आप इस पे काम करने बैठो तो आपके पास कम से कम पांच छह हजार कीवर्ड्स हो जाएंगे और पांच छह हजार कीवर्ड्स में से सिर्फ और सिर्फ 500 कीवर्ड, उसका 10% भी रैंक कर रहा है तो लाखों में ट्रैफिक हर महीने आपकी साइट में आ सकता है। तो सिंपल, अब आपको क्या करना है, आपको एक डोमेन चाहिए और उस डोमेन के लिए आप क्या करोगे, आप ChatGPT का सहारा लोगे। ChatGPT में जाओगे और बोलोगे I am looking for a relevant domain name for my new travel website. My preference is one word and less syllable name which is to pronounce and easy to remember. Enter. अब इस टाइप के डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या हुआ? मतलब मुझे वन वर्ड चाहिए और उसका सिलेबल ज्यादा ना हो, जैसे कि टंग ट्विस्टर रॉय डिजिटल, चार हो गया ना, रॉय डिजिटल, इस तरीके से सिलेबल कम हो ज्यादा से ज्यादा और वो इजी टू रिमेंबर हो और पढ़ने में भी आसान हो। तो गाइस देखो ट्रिपलो, वॉयगो, नोमैडो, इसने क्या किया कि इसने एक वर्ड में कम सिलेबल में देने की कोशिश की और ये इजी टू रीड है। जैसे ग्लोबिक्स दो सिलेबल है, ग्लोबिक्स, ये है ट्रैवली, ट्रैवली, देन डेस्टिक्स, देन नेविगा, ये तीन है, डेस्टिक्स दो है, जर्नी दो है। देखो जर्नी को इसने ये कर दिया। अब बात ये आती है कि इसने तो दे दिया, लेकिन क्या ये अवेलेबल मिलेगा गोडैडी में? तो उसके लिए आप क्या करोगे, आप गोडैडी जाओगे सिर्फ सर्च करने, आप यहां से लोगे नहीं, आप यहां पर जाओ और एक एक को सर्च कर लो। फॉर एग्जाम्पल मुझे ये वैंडली अच्छा लगा, वैंडली, इसको सर्च करते हैं एक बार। और हाँ, dot in, dot co, dot in बिल्कुल मत ले लेना, साफ सी बात कह रहा हूं, क्योंकि आपको बाहर की कंट्री को टारगेट करना है। यहां पर आ जाएगा ट्रस्ट इशू। वैंडली देखो मिला नहीं, और मुझे लग रहा है इसमें से कोई भी नहीं मिलेगा because they are so easy to find. देख रहे हो, ग्लोबिक्स नहीं, ग्लोबिक्स भी अवेलेबल नहीं है, ट्रैवली भी नहीं मिलेगा। देखो मेरे पास एक डोमेन नेम है जो कि मैंने काफी टाइम पहले ले लिया था और इस पे मेरा प्लान था कि मैं ट्रैवल पे कुछ करूंगा, लेकिन अब जाके वो टाइम आ गया कि मेरा रिसर्च ने मुझे स्पार्क दे दिया कि अब मैं इस पे काम कर सकता हूं, वरना अभी तक मैं समझ नहीं पा रहा था कि मैं ट्रैवल के किस चीज पे काम करूं, पैकेजेस बनाऊं, डेस्टिनेशन के बारे में लिखूं, नहीं आइटनरी के बारे में। तो आज से कई साल पहले खरीदा हुआ एक domain name places for tourist, ये अब मेरे काम आएगा कि डोमेन नेम भी बिल्कुल अप्रोप्रिएट है मेरे ऑडियंस को समझने के लिए कि प्लेसेस फॉर टूरिस्ट, मैं प्लेसेस के आइटनरीज बना रहा हूं, तो यहां पर यहां पर टूरिस्ट जो है वो घूम सकते हैं। तो ये डोमेन नेम मेरे पास अवेलेबल है, मैं इस पे इस तरीके के कीवर्ड्स पे काम करना चाहूंगा। तो अब आप ऐसे ही ढूंढते रहना कि आपको जैसे give me more as the above are not available as a domain name, ऐसे ढूंढते रहना और आप देख लेना कि कौन सा डोमेन नेम अवेलेबल है। जैसे डोमेन नेम मिल जाता है गाइस, आपको इसको सिर्फ होस्ट करना है अपने एग्जिस्टिंग होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर पे। अगर आपके पास एग्जिस्टिंग कोई भी होस्टिंग नहीं है तो गाइस मैं रिकमेंड करूंगा कि आप होस्टिंगर के होस्टिंग को जरूर लें, क्योंकि होस्टिंगर का होस्टिंग जो है वो वन ऑफ द बेस्ट है, क्योंकि मैंने खुद पर्सनली अपने लिए यूज किया है, मुझे पता है इसकी जरूरत है आप लोगों को। अगर आप इस टाइप की वेबसाइट को प्लान कर रहे हो जिसमें आप बाहर कंट्री से भी अच्छा खासा ट्रैफिक एक्सपेक्ट कर रहे हो। अब इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वो मेरा एफिलिएट लिंक है। अगर आप वहां से बाय करोगे तो दोनों लोगों को फायदा होगा, आपको और मेरे को। आपको मैं कुछ ऐसा गिफ्ट देने वाला हूं जो कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड है और मुझे थोड़ा सा कमीशन अर्न हो जाएगा, जिससे मैं अपनी टीम और बाकी खर्चे चला सकता हूं इस टाइप के वीडियोस को रिसर्च करके और आपके लिए लाने में। सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे और लिंक को क्लिक करोगे तो आप यहां पर सीधा पहुंच जाओगे। यहां पर आप क्लेम डील पे क्लिक करना और यहां से दोनों में से कोई एक ले लेना, आपको क्लाउड स्टार्टअप लेने की जरूरत नहीं है। मान लेते हैं आप प्रीमियम लोगे, बट मेरा हमेशा रिकमेंडेशन मेरे स्टूडेंट्स को यह रहता है कि आप बिजनेस वाला लो, क्योंकि यहां पर जो फास्ट स्पीड है ये फाइव एक्स है स्टैंडर्ड वाले परफॉर्मेंस से, और ये कोर वेब वाइटल को मेट करता है, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है आज की डेट में गूगल में एलिजिबल होने के लिए, रैंक करने के लिए। बाकी यहां पर डेली बैकअप से लेके अनलिमिटेड एसएसएल, ये सारी चीजें आपको मिल जाती है। और सबसे बड़ी बात, यहां पर फ्री सीडीएन मिलता है। सीडीएन होता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, जो कि पूरे वर्ल्ड में आपके वेबसाइट को स्पीड तरीके से लोड करता है। और ऐसा नहीं है कि अगर इंडिया की साइट है तो अमेरिका में लोड होने में टाइम लगेगा, तो वो चीज यहां से हट जाएगी। बाकी अगर आप चाहो तो आप इसको भी ले सकते हो premium, there is no harm in it. इसको सिंपल एड टू कार्ट पे क्लिक करो और यहां पर 48 मंथ्स को सिलेक्ट कर लो, क्योंकि आज आपको एक नया यूजर बनने के लिए वो प्राइस कम कर रहा है और वो प्राइस आपका 4 साल के लिए लॉक हो जाएगा आज से ही, वरना आप नेक्स्ट ईयर रिन्यू करोगे तो यही सेम प्राइस अगर आप एक साल का लेते हो आज जितना पड़ेगा इसका 3 टाइम आपको हर साल रिन्यू का देना पड़ेगा। आप एक बार में 4 साल के लिए एकदम टेंशन फ्री हो जाना आज वाले प्राइस में। मैं हमेशा ये करता हूं, अपना कोई भी अगर होस्टिंग परचेज करना होता है तो मैं 4 साल 3 साल उसका मैक्सिमम जो भी प्लान होता है वो लेता हूं, क्योंकि मुझे इतना बेनिफिट होता है जो कि मैं आपको बता के समझा नहीं सकता, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा एज पर माय एक्सपीरियंस आप 4 साल या मिनिमम 2 साल ले लेना, लेकिन कभी भी 1 मंथ वाला प्लान मत लेना, इसका कोई यूज आपकी लाइफ में नहीं है। अब मान लेते हैं मैंने ये 48 मंथ्स वाला ले लिया। अब सिंपल यहां पर नीचे आना, अब यहां पर कूपन कोड में आप देख रहे हो 8439, सिर्फ 8400 है। आप रॉय डिजिटल कूपन कोड को लिख दो और यहां पर अप्लाई कर दो, यू विल सी कि ये 8400 सीधा 7595 हो जाएगा, मतलब सीधा आपको 1000 रुपए ऑलमोस्ट का फायदा यहां पर मिल जाएगा। इसके बाद आपको एक फ्री में डोमेन नेम मिल जाएगा, एसएसएल मिल जाएगा। जल्दी से अपना उस डोमेन नेम को आप वर्डप्रेस इंस्टॉल कर देना। वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए मेरे इस चैनल पे आप जाओगे, वर्डप्रेस लिखोगे, वर्डप्रेस के ऊपर काफी ज्यादा आपको वीडियोस मिल जाएंगे, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे काम करना है वर्डप्रेस पे, वो सारा मिल जाएगा। आप उसको कर लेना और फटाफट से ट्रैवल इस पर्टिकुलर निच पे, आइटनरी निच पे मेरे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के साथ, जो कि मैं आप लोगों को शेयर करने वाला हूं मेरे टेलीग्राम ग्रुप में, उसको जरूर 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 से स्टार्ट कर देना। क्योंकि अगर आप डेडिकेशन से काम कर रहे हो, देखो मैं आपको पहले डिस्क्लेमर दे दूं, ये काम सबके लिए है लेकिन सबको डेडिकेशन के साथ करना पड़ेगा। अगर आप सोच रहे हो कि आप 2-4 महीने के अंदर अमीर हो जाओगे, नहीं होगा। 2-4 महीने में तो आपको सिर्फ रिजल्ट्स दिखने शुरू होंगे, लेकिन एक बार रिजल्ट दिखना शुरू हो गया ना तो आप समझ लेना कि उसके बाद तो आपको रुकना ही नहीं है, क्योंकि रिजल्ट तो आ रहा है, रिजल्ट तो सामने दिख रहा है, बस उसके बाद तो काम बढ़ाना है। जहां आप आज डेली का एक ब्लॉग लिख रहे हो, आप वहां पर डेली का 2 शुरू कर दोगे, 5 शुरू कर दोगे, 10 शुरू कर दोगे। इस तरीके से आप आइटनरी पे कंटिन्यूअसली जो ब्लॉग है वो पोस्ट करते रहोगे और आप देखोगे कि आपकी साइट में 5-10 हजार आइटनरीज आ गई हैं, जिसपे डेली का लाखों का ट्रैफिक है। यस, डेली के लाखों का ट्रैफिक। नाउ एक चीज और मैं आपको बता देता हूं गाइस कि अगर आप ये होस्टिंगर मेरे डिस्क्रिप्शन में एफिलिएट लिंक से बाय करोगे तो मैं आपको प्रीमियम रैंक मैथ प्लगइन को खुद सेटअप करके दूंगा आपकी वेबसाइट के अंदर। प्रीमियम रैंक मैथ जिसमें अपडेट्स आएंगे फॉर नेक्स्ट 1 ईयर। आपको 1 ईयर के लिए प्लगइन मेरी तरफ से एज अ गिफ्ट रहेगा, क्योंकि हम जिस काम को कर रहे हैं गाइस उसमें मेजर जो है कंटेंट और उसका एसईओ होता है, और एसईओ के लिए रैंक मैथ से बेस्ट प्लगइन अभी तक हमें तो नहीं दिखा है। योस्ट वगैरह है लेकिन वो ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ तरीके से एसईओ कर रहे हैं, लेकिन रैंक मैथ के अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स हैं कि अगर मैं दिखाऊं कि मैं अपने सारी वेबसाइट में रैंक मैथ का ही प्लगइन इस्तेमाल करके अपने सारे ब्लॉग्स के लिए, जिसके अंदर हजारों नहीं लाखों में ट्रैफिक है, तो रैंक मैथ का बेसिक सेटअप जिसके अंदर बहुत जरूरी जरूरी इंप्लीमेंटेशन सेटिंग्स होती है ना, वो मैं आपको करके दूंगा, मतलब मेरी टीम आपको करके देगी। ये आपको एक बेनिफिट हो जाएगा जो कि तकरीबन सेवेंटी डॉलर्स का प्लगइन है। मतलब आप जितने का होस्टिंग बाय करोगे उतने का तो प्लगइन जो प्रीमियम है आप अपने जेब से खरीदते, वो मेरी तरफ से आपको एज अ गिफ्ट मिल जाएगा। और उसके साथ हमारा सेटिंग आपकी वेबसाइट में पूरा प्रॉपर उस प्लगइन से रिलेटेड जितना भी एसईओ होगा वो सारा हमारी तरफ से आपको दे दिया जाएगा। तो गाइस इससे ज्यादा बेटर डील दोनों के लिए क्या हो सकती है? मैंने कहा ना कि हम दोनों का फायदा होगा। तो गाइस दोनों का फायदा जब हो ही रहा है तो क्यों ना इस प्रोसेस को स्टार्ट कर देते हैं। और इतना बढ़िया मैंने आप लोगों को रिसर्च दिया है कि इससे ज्यादा मैं आपको और क्या ही बता सकता हूं। तो गाइस इसी के साथ आज का ये सेशन जो है समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज आप इस सेशन से वैल्यू लेके जा रहे हो, एक करियर प्रॉस्पेक्ट लेके जा रहे हो। आप में से जो डेडिकेटेड होगा और जिसका दिमाग ठनक गया है कि हाँ अब तो मुझे यही करना है, जबरदस्त स्कोप मिल गया है, वो तो बस कामयाब हो जाओगे, इतना तो मैं गारंटी दे सकता हूं। बाकी बस यूं ही बोलना चाहूंगा कि गाइज आप मुझे सपोर्ट करो, मैं आपको सपोर्ट करूंगा, इस तरीके से ही काम चलेगा। आप इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना ताकि मुझे व्यूज मिले और मैं ऐसे ही मोटिवेट रहूं और आप लोगों को यूं ही कंटेंट जो है रिसर्च कर करके लाके देता रहूं। बाकी बस यूं ही मिलते रहेंगे और दिमाग ठनकाते रहेंगे। तब तक के लिए guys have a nice day, see you and bye.